मंडी शहर के तेरा वार हैं जहांकि सरकों और गलियों की विवस्ता पर यदी नजर जोड़ाई जाए तो पता चलता है कि कुछ वार्ड तो अपनी विवस्ता को लेकर बहुत दरूथ हैं लेकिन कुछ वार्ड अभी भी अपने रक्रखा को लेकर बढ़ा हैं मंडी शहर के वार्ड नमबर तीन में जेल रोड और पैलस कलोने की सड़क की हालत अपना बत्तर हाल बयान कर रही है सड़क पर पड़ी दरारे और गठे ना सिर्फ यातायात बलकि पैदल यात्रियों के लिए भी परिशानी का सबब बनी हुई है इस सड़क पर परिशाद द्वारा रोडी बिचाई गई है और यातायात की आवाजाही के चलते पत्थर दुकान तक पहुँच जाते हैं और साथ ही बच्चों के लिए भी यहाँ परिशानी का सबब बनी हुई है सथानी लोगों का मानना है कि यहाँ रोडी के बजाए टारिंग होनी चाहिए सड़क की विवस्ता को देखते हुए सड़क पर हादसे होने की संभावना भी बरकरार है सड़क पर उड़ती धूल मिट्टी एक और जहां यहाँ के बातावरन को दूशित कर रही है वही यह धूल बच्चों की सिहत पर भी बूरा असर डाल रही है सथानी लोग इस खशेतर की सफाई दवस्ता को बरकरार रखने की मांग भी कर रहे है वही नगर परिशद के कारेकारी अधिकारी ने सड़क मुरमत की बात पर प्रातना पत्र दिये जाने की बात कही है ताकि इस पर उचित कारवाही को अंजाम दिया जा सके मन्ली की गलियों की बात की जाये तो ना सिर्फ वार्ड नमबर तीन बलकि शहर के अन्य कई वार्ड ऐसे है जहां जनता अपने पारशदों से सड़कों और गलियों की विवस्ता कायम रखने की मांग तो करती है लेकिन पारशद अपनी सूरत तक दिखाने को कत्राते नजर आते हैं ब्यूरो रिपोर्ट के चनल मंडी मंडी स्थित राजकिये वल्लब महविद्याले में वर्ष दो हजार नो से दो हजार दसका सत्र शुरू होने जा रहा है जिसके लिए कॉलेज में प्रवेश लेने वाले चातर शातराओं की खासी भीड कॉलेज परसर में देखने को मिल रही है और दूर दूर से आई विद्या की अलगलग विश्यों में प्रवेश ले रही है मंडी स्थित वल्लब महविद्याले में शुरू होने वाला सत्र 2009-2010 के लिए प्रवेश प्रक्रिया का दौर शुरू हो चुका है इसी के चलते कॉलेज परसर में नए चात्रों का जमाबडा भी दिखना शुरू हो गया है 11 जून से प्रवेश प्रक्रिया शुरू हो चुकी है जो अगले 10 दिनों तक जारी रहेगी आने वाली 22 तारीख से कॉलेज में श्रक्षनिक सत्र शुरू होने जा रहा है और कॉलेज प्रशासन ने में सत्र के लिए सभी तयारियां पूरी कर ली है अड्मिशन्स प्रोसेस दस दिन तक बिना लेट फीज के चलेगा उसके अगले 10 दिन तक लेट फीज के साथ बच्चों को अड्मिशन दिया जाएगा और 10 दिन के बाद 22 जून से हमारा सैक्षनिक सत्र आरम्ड होने जा रहा है इसके लिए पूरी तयारियां कॉलेज प्रशाशन की तरफ से कर ली गई है जैसे ही अड्मिशन समाप्त होती है बढ़ाई का बातावरन हम चाते हैं कि सचारू रूप से हम जारी कर सकें कॉलेज में अड्मिशन प्रकुरिया सबंधी नए चात्रों का मागदर्शन करने के लिए विब्मी न चात्र संगठन भी अपनी विशेश भूमी का निभाते नजर आ रहे है वहीं कॉलेज परिशर में पहुंच रहा नया विद्यार्थी भी खुद को मिल रहे सहयोग के चलते सुखद महसूस कर रहा है 11 जून से विद्याथी परिशद और SCA एकक्थे मिलकर मंडी महा विद्याले में गाइडस बिरुस स्टार्ट कर रहे है और ये 30 जून तक चलेगा सभी चात्र और चात्रों से नरूद है कि वो जल्डी से जब आके मंडी महा विद्याले में अपनी एड्मिशिन्स कराएं हम विद्याथी परिशद और SCA कथे मिलकर सभी नए चात्र चात्रों की सभी मुश्किलों को प्रशाशन के समस्त रखेंगे कॉलेज केंपस में पसुरी नए चात्रों की चात्रों की चात्रों जहर पहल ने एक और जहां कॉलेज के वातावरन को ताजा कर दिया है वहीं उम्मीद की जा सकती है कि नए चात्रों के लिए कॉलेज में शिक्षा का वातावरन भी सुखद रहेगा बिरो रिपोर्ट के चैनल मंडी वंडी के पंडो चेतर में इन दिनो हरवन्स मेमोरियल क्रिक्ष परत्योगिता का यूजन किया जा रहा है वीच तीस ओवर के अधार पर खेली जा रही इस परत्योगिता में कुल 18 टीमे भाग ले रही है मंडी के नज़ी के पंडोह में बटाली नमेदान में इन दिनों हरवंस मेमोरियल क्रिकेट प्रतियोगिता आयुजित की जा रही है यह प्रतियोगिता पहली बार बादर यूवक मंडल दोरह आयुजित की जा रही है जिसमें 18 टीमे भाग लिए रही है मैच 2020 ओवर के अधार पर खेला जा रहा है इस प्रतियोगिता का शुभरम बीडी सी अध्यक्ष जगरनाथ सकलानी दोरा किया गया सकलानी ने हरबंस को खेल जगत का एक अहीडा करार दिया इस मौके पर खेल जगत से जुड़े खिलाडियों ने भी हरबंस को याद किया और अपने लिए एक फ्रेन ना स्रोत बताया ठाकूर हरबंस लाल जी का खेलों के खेलों के खेत्र में खासकर बाली बॉल और कबड़ी में मतुपूर्ण योगदान रहा है जिसे पूरे जिला मंडी पूरे इलाका अवदार ही नहीं बलकि जिला मंडी के खिलाडी वर्ग भी कभी भुला नहीं पाएंगे आज बड़े दुख का बिशे भी है कि आज वो शक्स हमारे बीच नहीं है मगर उसकी खेलों के प्रती हमारी सुनेहरी यादे हमेशा चाय क्रिकेट हो वाली बॉल हो कबड़ी हो आगे बढ़ने के लिए प्रेर नदाई है रश्ट्री सरफर खेलों में अपना नाम कमा चुके हरवंस का खेल जगत में एक एहम स्थान है जिसका वाली बॉल और कबड़ी में विशे शिरुची थी हरवंस की एक दुरगटना में पांच वर्श पहले मौत हो गई थी और वह स्वास्त विभाग के लांग में बतार चालक कर रह थे बालकराम के चैनल पंडो इन दिनों मंडी के विपाशा सदन में मंडी जिला रेट्ग्रो सुसाइटी और संदीपनी योग सिक्षन सिंस्थान के सनयुक्त तत्वाधान में एक योग शिवर का योजिंग किया जा रहा है आज से 16 जून तक चलने वाले से योग शिवर का शिवरंग अस्पिताल कल्याण अनुभाग की अध्यक्षा सपना शर्मा ने किया योग शिवरंग में संदीपनी योग सिक्षन सिंस्थान से आई योग गुरू लोगों को योग के महातर से आफ़गत करा रहे हैं मंडी के विपासा सदन में जारी योग शिवर सबन्दी जान कर देते हुए अस्पिताल कल्याण अनुभाग के अध्यक्षा सपना सर्मा ने बताया कि आज की भाग दौड भरी जिंदगी में बढ़रे तनाप को कम कराना ही इस योग शिवर का मुख्यो देशे है इस मौके पर उन्होंने इस तानिये लोगों से योग शिवर में बढ़ चलकर भाग लेने का अफ़वान भी किया है आज हमारे यहां पर जिला रेड क्रोस सोसाइटी वेलफिर सेक्शन की तरफ से एक योग शिवर का आयोजन शुरू किया गया है जो आज से सोला जून तक चलेगा इसमें हमारा मेन पर पर जेही रहेगा कि आजकल लोगों की इतनी भाग दोड़ भरी जिन्दगी है जिसमें कहीं न कहीं हमेशा ही कोई न हर कोई बंदा तनाब में रहता है उस चीज़ को थोड़ा सा हम चारे थे कि लोगों को अपना मेंटल स्ट्रेस कम करने के लिए ये शिवर हमने आयोजित किया है तो मेरा आम जनता से यही गुजारिश रहेगी कि जादा से जादा संख्या में आकर यहां पर आएं और इस योग का फाइदा उठाएं योग शिवर में भाग लेने के लिए 100 रुपे शुल्क निधारित किया गया है और योग शिवर का समय शाम 6 बज़ से 7 बज़ तक रखा गया है आयुज़कों के अरसार लोगों की रुज़ी को देखते हुए इस शिवर का समय सुबह भी निधारित किया जा सकता है ट्रेस था वो काफी मुझे रिलीव लग रहा है कि मैं काफी जादा रिलाक्स हो गई हूँ और इसमें हमने सिर्फ रेजिस्ट्रेशन फीसल्स सौ रुपे रखी है जो हमारा थोड़ा बहुत भी पांसात दसाजार रुपे ही गठा होता है वो रेड क्रोस सोसाइटी को जाएगा और इसका टाइमिंग जो है शाम को भी बाशा सदन में पांस से छे से साथ बज़े तक का रखा गया है और जो कोई इच्छुक लोग हैं वो अब खपना हमें आके बता भी दें तो हम उस हुसाब से सुभे भी छे बज़े से साथ बज़े तक यहां पे इसका आयोजन कर सकते हैं वही योग शिवर में भाग ले रहे लोग भी योग सीखने के बाद कुद को तरोताजा महसूस कर रहे हैं निश्चिती आज इस तरह के योग शिवरों के बादम से लोगों को आज भी भाग दौड़ बरी जिंदगी भी कुछ तनाब कम करने में साहिता मिल रही है विरो रिपोट के जनल मंडी एक नजर के इस रंग में फिलालत नहीं इस कारिकरम संबंदी आप अपने सुझाब या जानकारी हमें इस पते पर भीज सकती हैं हमारा पता है कौल किम्निकेशन 173-3 पैलस कलोनी मंडी की मासर पदेश नुश्टार